हाँ तो बच्चों, तो क्लास नंबर एक हो गई थी हम लोग की कॉन्ट्रैक्ट में। आज क्लास नंबर टू बेटा हम लोग करने जा रहे हैं। क्लास नंबर टू में हम लोग को सबसे पहले समझना है कि कम्युनिकेशन कब कंप्लीट माना जाएगा। लास्ट क्लास का थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहेंगे। लास्ट लाइन में हम लोगों ने पढ़ा था रिवोकेशन। रिवोक का मतलब होता है कि कोई चीज़ हमने कर दिया है, मान लीजिए ऑफर दे दिया है, तो क्या ऑफर को वापस खींच सकते हैं कि नहीं खींच सकते, that is revoke करना। या एक्सेप्टेंस दे दी है तो क्या उसको रिवोक कर सकते हैं, मतलब वापस ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। तो रिवोक का सिंपल मतलब है कि जो भी चीजें हम लोग ने किया है, रिवोकेशन मीन्स टेकिंग बैक, ठीक है। तो रिवोकेशन का अगर अर्थ देखोगे तो यहाँ लिखा हुआ है रिवोकेशन मीन्स टेकिंग बैक, वापस लेना। तो कब माना जाएगा कि कम्युनिकेशन कंप्लीट हो गया है? अगर इस चीज को हम लोग एग्जाम्पल से पढ़ेंगे तो ज्यादा बेहतर आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले समझना है कि ऑफर कब कंप्लीट माना जाएगा, जो आपने ऑफर दिया है वो कब कंप्लीट माना जाएगा। बेसिकली ये सारी बातें जो हैं वो उस जमाने की लिखी हैं जब हम लोग लेटर के थ्रू सारे काम किया करते थे। <clears throat> Letter के थ्रू, क्योंकि आप जानते हो कि कॉन्ट्रैक्ट होगा तो रिटर्न में होगा, तो फोन पे तो ऑफर दे नहीं दोगे उसको, तो सारे काम क्या होंगे, रिटर्न में होंगे और पोस्ट के द्वारा या लेटर के द्वारा उसको भेजा जाएगा। तो उसके हिसाब से कब माना जाए, किस दिन माना जाए कि आपका कम्युनिकेशन कंप्लीट हो गया है। तो ऑफर की बात करें तो एग्जाम्पल यहाँ से हम लोग पढ़ सकते हैं। एक्स से मान लीजिए एक ऑफर यानी कि प्रपोजल दिया कि अपनी कार वो वाई को बेचना चाहता है, ठीक है, by letter, which was received by Y on बारह दस दो हजार चौदह, ठीक है। मान लीजिए एक्स ने जो सेंड किया है लेटर, सपोज कर लो कि वो दस तारीख को भेजा है, लेकिन वो वाई की नजर में कब आता है, बारह तारीख को। तो जैसे ही वो वाई की नॉलेज में आ जाएगा, ठीक है, the communication offer is completed when it comes to the knowledge of Y, that is बारह दस दो हजार चौदह। यही चीज ऊपर लिखी हुई है कि कम्युनिकेशन ऑफ प्रपोजल या ऑफर कंप्लीट तब मानी जाती है जिस पर्सन को ये ऑफर दिया गया है जब उसकी नॉलेज में आ जाए तब, ठीक है। तो एग्जाम्पल से पढ़ोगे तो ज्यादा क्लैरिटी आ जाएगी आपको तुरंत का तुरंत। यानी ऑफर देते समय जो ऑफर देने वाला होगा, जिसको ऑफर दिया जा रहा है, जब उस पर्सन की नॉलेज में आ जाएगा तो मान लिया जाता है कि भैया आपका ऑफर जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब बात करते हैं बेटा एक्सेप्टेंस की कि कब एक्सेप्टेंस कंप्लीट मानी जाएगी। तो यहाँ थ्योरी लिखी हुई है, ठीक है, और यहाँ से हम लोग एग्जाम्पल में पढ़ सकते हैं। Suppose in the given example, यही वाला एग्जाम्पल है, ठीक है, दस तारीख को मान लीजिए लेटर भेजा गया है, ठीक है, एक्स सेंड ऑन यहाँ कर लेते हैं दस दस दो हज़ार चौदह को। लेटर जो भेजा गया था वो दस दस दो हज़ार चौदह को भेजा गया था, रिसीव हुआ था बारह दो हज़ार चौदह को, तो बारह दस दो हज़ार चौदह को यह माना जाता है कि ऑफर कंप्लीट हो गया। बारह दस दो हज़ार चौदह को मिलने के बाद की कहानी यहां समझो। एक्स ने इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, और एक लेटर सेंड किया है पंद्रह दस दो हज़ार चौदह को, जो कि रिसीव हुआ है अट्ठारह दस दो हज़ार चौदह को एक्स को। लेकिन इनकी नजरों में देखो बेटा कब कंप्लीट माना जाएगा। ये चीज जो होती है वो दोनों के अगेंस्ट में अलग-अलग होती है। एक्स के लिए अलग कंप्लीट माना जाएगा और वाई के लिए अलग डेट को कंप्लीट माना जाएगा। बहुत ध्यान से बात को समझना। इन द इंस्टेंट, इंस्टेंट का मतलब example, in the given example communication of acceptance against X, X के अगेंस्ट में कहें तो is completed as soon as Y dispatch the letter. यानी एक्स के हिसाब से अगर बात करो तो जैसे ही वाई डिस्पैच कर देगा, यानी पंद्रह तारीख को मान लिया जाएगा कि एक्स के हिसाब से चीजें कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है। अगेंस्ट एक्स माने तो वो कंप्लीट हो चुका है कब, पंद्रह तारीख को। लेकिन अगर अगेंस्ट वाई मानोगे, ठीक है, अगेंस्ट वाई मानोगे तो वो कंप्लीट होगा अट्ठारह तारीख को। यानी इसमें दो बातें होती हैं, किसके अगेंस्ट में हम लोग मान रहे हैं इस चीज का ध्यान रखना होता है। तो वही लिखा हुआ है, in the stand case communication of acceptance against X is completed as soon as Y dispatch the letter to be out of his control. जैसे उसकी कंट्रोल से बाहर हो जाएगा, मान लिया जाएगा कि एक्स के एंगल से वो चीज कंप्लीट हो चुकी है। लेकिन वाई का अगर देखोगे, यहां अगर वाई का देखोगे केस, तो अगेंस्ट वाई वाली बातें ऊपर लिख दी इसने, ठीक है। अगेंस्ट वाई अगर देखोगे तो वो तब कंप्लीट होगा जब वो एक्स को रिसीव हो जाए। सिस्टम सी बात है, ऑफर देते समय जब जिसको ऑफर दिया गया उसको रिसीव हो जाएगा तब कंप्लीट माना जाएगा दोनों की नजरों में। लेकिन एक्सेप्टेंस देने के समय दोनों की नजरें अलग-अलग होंगी। एक्स के बिहाफ पे बात करेंगे तो वाई वाला देखा जाएगा, यानी वाई ने लेटर कब सेंड किया था, और वाई के हिसाब से देखोगे तो जब एक्स को मिल जाएगा तब अगेंस्ट चलता है। वाई ने कब भेजा, पंद्रह तारीख को, और मिला कब एक्स को, अट्ठारह तारीख को, तो उल्टा चलता है। एक्स के एंगल से बात करोगे तो वाई ने जब सेंड किया था उस दिन कंप्लीट माना जाएगा, और वाई के अगेंस्ट में बात करोगे तो जब वो एक्स को रिसीव हो जाएगा यानी अट्ठारह तारीख को, तब एक्सेप्टेंस कंप्लीट मान ली जाएगी। तो आपने समझा कि ऑफर कब कंप्लीट माना जाएगा, और आपने ये भी समझा कि एक्सेप्टेंस कब कंप्लीट मानी जाएगी। अब बात करते हैं बेटा रिवोकेशन की, कि कब रिवोकेशन कंप्लीट माना जाएगा। तो रिवोकेशन का मतलब बताया गया, revocation means taking back. Revocation can be of both proposal, offer का भी हो सकता है और एक्सेप्टेंस का भी हो सकता है, यानी इसका भी रिवोकेशन हो सकता है और इसका भी रिवोकेशन हो सकता है। और इसके बारे में यहां बताया।
मान लीजिए if X decided to revoke his proposal, इन्होंने जो प्रपोजल 10 तारीख को भेज दिया था, ठीक है, तो वो कब तक रिवोक कर सकते हैं? If X decided to revoke his proposal and send an ordinary letter to 14/10/2014 को, यानी इनका लेटर पोस्ट होने से पहले पहले इन्होंने क्या कर दिया है, रिवोक कर दिया है, which is received by Y on 17/10/2014। इन्होंने ऑफर भेज दिया, 12 तारीख को इनको मिल गया है, इनके एक्सेप्टेंस करने से पहले पहले इन्होंने रिवोकेशन का लेटर जारी कर दिया है 14 तारीख को, जो कि वाई को रिसीव हो रहा है 17/10/2014 को। In the instant revocation of offer is complete against X की बात करें तो जिस दिन एक्स ने सेंड कर दिया है लेटर, रिवोकेशन की बात करें तो जिस दिन इन्होंने लेटर सेंड कर दिया है उस दिन एक्स के अगेंस्ट में कंप्लीट माना जाएगा, और जिस दिन ये वाई को मिल जाएगा लेटर रिवोकेशन का उस दिन वाई के अगेंस्ट में कंप्लीट मान लिया जाता है। तो बस इनसे एमसीक्यू टाइप के सवाल बन सकते हैं कि इस दिन लेटर भेजा गया, इस दिन मिला उसको, बताइए किस दिन माना जाए कि भैया ऑफर कंप्लीट हो गया है या एक्सेप्टेंस इस दिन भेजी गई। ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझ के आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। ठीक है, तो हम लोग बताए थे कि हम लोग जो पढ़ाई कर रहे हैं वो ऑब्जेक्टिव वाले के हिसाब से कर रहे हैं, सितंबर अटेम्प्ट के लिए कर रहे हैं। तो मेन चीज आपको ऑब्जेक्टिव कहाँ कहाँ से बन सकते हैं, कैसे कैसे बन सकते हैं, उसका ध्यान रखना है। तो अगर 2-3 बार इसको आप रीड करके जाओगे एग्जाम के समय तो फिर आपको ध्यान रहेगा कि कब रिवोकेशन माना जाएगा। इसको जब भी पढ़िए एग्जाम्पल से पढ़िए, ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। यहाँ थ्योरी से पढ़ेंगे तो थोड़ा कम क्लैरिटी आती है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने बेटा ऑफर, एक्सेप्टेंस और रिवोकेशन का माना कि भाई कब इसका कम्युनिकेशन कंप्लीट होगा। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी सिलसिले में। फिर रिवोकेशन ऑफ ऑफर एक्सेप्टेंस के बारे में हल्की सी थ्योरी बताई है। तो ये पेज जो है वो रीडिंग ओनली वाला है, मतलब यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये सब रीड ओनली, आर का मतलब रीड ओनली कैटेगरी का है ये, केवल एक बार इसकी आपको रीडिंग लगानी है। ठीक है, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हल्का सा रीड करना है, तो वो आप खुद से करोगे। जो इंपॉर्टेंट वाली बातें हैं वो सब हम बताए दे रहे हैं। ठीक है, मतलब इससे क्वेश्चन बनने के चांसेस थोड़े कम हैं, बहुत ज़्यादा कम हैं, इसलिए उसको एक्सक्लूड कर रहे हैं हम लोग। उसको रीडिंग का काम आपको दे दिया गया है, आप कर लेना। फिर वाइड एंड वाइडेबल एग्रीमेंट, जब हम पहली क्लास ले रहे थे तो ये सब वर्ड आ रहे थे शुरुआत में ही, पहले दूसरे पेज में ही लिखे हुए थे, और हमने बताया था ये सब आगे आपको मिलेंगे फिर से।
उस समय भी मीनिंग बताया था, इस समय फिर से बताएँगे आपको, कोई दिक्कत की बात नहीं। लिखा है an agreement become a contract, एक एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है जब वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के सारे एसेंशियल एलिमेंट फुलफिल कर देता है। तो एक एग्रीमेंट जिसमें वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के सारे के सारे एसेंशियल एलिमेंट मौजूद होते हैं तो उस एग्रीमेंट को हम लोग वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। In case one or more essential element of valid contract are missing, चाहे एक भी मिस हो जाए, एक या एक से ज्यादा जो एसेंशियल एलिमेंट है, दस हम लोगों ने पढ़े थे, कोई एक या एक से ज्यादा किसी कॉन्ट्रैक्ट में अगर मिसिंग हो गया तो उस कॉन्ट्रैक्ट को वाइड कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। ठीक है, वैलिड का जो हिंदी मतलब है वैध होता है और वाइड का जो हिंदी मीनिंग होता है वो अवैध होता है। तो द कॉन्ट्रैक्ट इज वाइड, जरूरी नहीं कि वाइड ही हो, वाइड भी हो सकता है, वाइडेबल भी हो सकता है, इलीगल भी हो सकता है, अनफोर्सेबल भी हो सकता है। यानी कि अगर सारे के सारे एसेंशियल एलिमेंट मौजूद हैं तो, तो बनेगा वैलिड, अदरवाइज डायरेक्टली आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ वाइड बनेगा, वाइड भी बन सकता है, वाइडेबल भी बन सकता है, इलीगल भी बन सकता है और अनइनफोर्सेबल भी बन सकता है। डिपेंड करेगा कि कौन सा एसेंशियल एलिमेंट मौजूद नहीं है। जैसे मान लीजिए कुछ टेक्निकल एरर हो जाए, ठीक है, कोई टेक्निकल पार्ट छूट गया लिखने से, ठीक है, मान लीजिए कोई कॉन्टेक्ट किया अमित के नाम पे, लेकिन अमित तो लाखों हैं इंडिया के अंदर, तो कौन सा अमित है, उनके पिताजी का क्या नाम है, कहाँ रहते हैं, अगर डिटेलिंग नहीं लिखी है तो इसका मतलब उसको कहा जाएगा कि इस कॉन्ट्रैक्ट में टेक्निकल एरर है, तो वो बन जाता है क्या, अनफोर्सेबल, अनफोर्सेबल। कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐसे किया है जो लीगल वे में नहीं है, ठीक है, किसी को मारने का कॉन्ट्रैक्ट कर दिया है, ठीक है, अपोज टू पब्लिक पॉलिसी वाले कोई कॉन्ट्रैक्ट कर दिए हैं, तो वो सब अगर ऐसी चीजें हो जाएँगी तो वो इलीगल हो जाएगा। वाइडेबल में हमने बताया था कि पाँच बातें आती हैं, अभी आज हम लोग पढ़ेंगे भी कि कोई कॉन्ट्रैक्ट यानी अगर जो कंसेंट है वो फ्री नहीं है, और फ्री कंसेंट तब नहीं मानी जाती है जब वो कॉज बाई फाइव आइटम होते हैं, वही आज हम लोग को पढ़ने हैं, आगे अभी डिटेल में मिलेगा। हम लोगों ने हल्का हल्का पढ़ा था बेटा, कॉर्जन, ये सारी बातें उसमें पढ़ी थी, कॉर्जन, मिस रिप्रेजेंटेशन फॉर फ्रॉड, ठीक है, मिस्टेक, अनडू इन्फ्लुएंस। अगर इन पाँचों में से किसी भी एक के थ्रू अगर कंसेंट ली गई है तो उसको फ्री कंसेंट नहीं कहा जाता है, और ऐसे केस में जो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा उसको वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। ये हम लोग एक बार पढ़ चुके हैं, आज फिर से हमने आपको बताया।
और आगे बढ़ते हैं बेटा। वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट देखो फिर से इन्होंने बोला है। वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट का अगर परिभाषा देखें तो एक पार्टी इसको इन्फोर्स कर सकती है और दूसरी पार्टी इन्फोर्स नहीं कर पाती है। इसी को हम लोग वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। An agreement which is enforceable by law at the option of one or more party but not at the option of other. ठीक है, तो हो सकता है चार पार्टी हो तो एक कोई भी एक पार्टी के अगेंस्ट में अगर उसको इन्फोर्स नहीं किया जा सकता तो उसको वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। मेनली तो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो ही पार्टी होती हैं, तो दो पार्टी को समझ के चलो और सिंपल समझ सकते हो कि एक पार्टी इन्फोर्स कर सकती है और दूसरी पार्टी अगर इन्फोर्स नहीं कर सकती है तो इसको बोलते हैं <clears throat> कि क्या होता है, वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट होता है। और हमने बताया था वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट तभी होता है जब फ्री कंसेंट एब्सेंट होती है, यानी कंसेंट फ्री नहीं होती है। ठीक है, ये तभी होता है, लिखा है how this happen, तो ये भी एग्जाम में पूछ सकता है कि वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट किस वजह से होता है। उसमें लिखा रहेगा फ्री कंसेंट का ना होना, ठीक है, पार्टी का माइनर हो जाना, या ऐसी तीन चार इंफॉर्मेशन लिखी होंगी। तो ध्यान रखना वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट तभी होता है जब कंसेंट फ्री ना हो, in absence of free consent. ठीक है, <clears throat> wide agreement के बारे में भी हमने पहले बता दिया था, फिर से बता देते हैं। एन एग्रीमेंट, जिस ऐसा एग्रीमेंट जिसको इन्फोर्स नहीं कर सकते हैं, ऐसा एग्रीमेंट जिसको इन्फोर्स कर सकते हैं वो बन जाता है कॉन्ट्रैक्ट, और ऐसा एग्रीमेंट जिसको इन्फोर्स नहीं कर सकते हैं उसको बोलते हैं वाइड एग्रीमेंट। वाइड कॉन्ट्रैक्ट भी बताया था, ठीक है, a contract which ceases to be unenforceable by law become void when it ceases to be unenforceable. तो इसमें हमने एग्जाम्पल दिया था पेंटर वाला, ठीक है, कि एक ऐसी घटना हो जाती किसी समय कि जिसके बाद उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा कराना संभव नहीं होता है, तो उस पॉइंट पे ही, उस समय पे ही उस कॉन्ट्रैक्ट को वाइड घोषित कर दिया जाता है। <clears throat> फिर कुछ कॉन्ट्रैक्ट ऐसे हैं जिनको गवर्नमेंट ने expressly declare to be void, यानी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्ट के नाम लिखे हैं जिनको पहले से ही कह दिया गया है कि भैया ये वाइड होते हैं, ये करो ही ना, क्योंकि अगर ये करोगे तो इनका कोई लीगल अस्तित्व नहीं होगा, आप कोर्ट कचहरी नहीं ले जा सकते ऐसे मामलों को। साफ साफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में इनको नोट डाउन कर दिया गया है कि ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कोई ना करे, और अगर करता है तो अपनी जिम्मेदारी में करे, खुद समझे, कोर्ट वोट ना आए मामला लेके, क्योंकि जैसे ही कोर्ट ऐसे केस लेके जाओगे तुरंत ही ये चीज दिखा देगा कि बेटा ये तो पहले से ही डिक्लेयर हम लोगों ने वाइड कर रखा है, ऐसा कॉन्टेक्ट किया है तो दोनों लोग आपस में अपनी खोपड़ी लड़ा के फोड़ लो, हमारे पास ना हो। बात समझ रहे हो? यानी कोर्ट कचहरी साफ साफ मना कर देगी कि मेरे पास इसका कोई मतलब नहीं है, ये जो कॉन्ट्रैक्ट किए हो यही वाइड है, यही गलत है, हम कुछ नहीं कर सकते, आपस में जाओ, जो समझना है समझो, जो करना है करो जाके। तो हम लोग को अब पढ़ना है कि भाई ऐसे कौन कौन से कॉन्ट्रैक्ट हैं जिनको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ने पहले से ही वाइड डिक्लेयर कर रखा है। चलो आओ पढ़ते हैं बेटा। अगर किसी माइनर से आप कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो या अनसाउंड माइंड से कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो, पागल वगैरह आदमी है उससे कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हो, ठीक है, तो माइनर से कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो या अनसाउंड माइंड से कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो उसको पहले से ही वाइड कहा गया है। ऐसा एग्रीमेंट जिसका कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट अनलॉफुल हो, तो ऐसे एग्रीमेंट जिनका कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट अनलॉफुल होता है उनको भी पहले से डिक्लेयर कर दिया गया है वाइड। ऐसा एग्रीमेंट जिसमें बाइलेटरल मिस्टेक हो, बाइलेटरल मिस्टेक का मतलब दोनों तरफ से कोई ना कोई गलती हुई है, कॉन्ट्रैक्ट में हमने भी कोई गलती करी है और सामने में आपने भी कोई गलती करी है, अगर दोनों साइड से गलती हुई है दैट इज बाइलेटरल मिस्टेक, और अगर बाइलेटरल वाला एग्रीमेंट है तो उसको भी वाइड कहा गया है। फिर agreement of which consideration और ऑब्जेक्ट इज अनलॉफुल इन पार्ट, यहां देखो पूरा पूरा लिखा था, यहां बोल रहा है कि अनलॉफुल तो है लेकिन इन पार्ट में, या फिर illegal part can not be separated, यानी कहने का मतलब है कि कंसिडरेशन दो पार्ट में है, कुछ जो है वो अनलॉफुल है और कुछ लॉफुल है, और अलग अलग अगर तोड़ा नहीं जा सकता है कंसिडरेशन को, मतलब कंसिडरेशन को सेपरेट नहीं किया सकता, तो पूरा का पूरा पूरा एग्रीमेंट ही वाइड बना देंगे। अदरवाइज अगर मान लो अलग अलग तोड़ा जा सकता है कंसिडरेशन को, तो जितना पार्ट अनलॉफुल होगा वो वाइड हो जाएगा और जितना पार्ट लॉफुल होगा वो वैलिड माना जाएगा। तो वही बात यहां लिखी है कि अगर अनलॉफुल है लेकिन कुछ पार्ट है और अलग अलग नहीं किया जा सकता लीगल वाले पार्ट से, तो पूरे कॉन्ट्रैक्ट को ही, पूरे एग्रीमेंट को ही क्या मान लेंगे बेटा हम लोग, वाइड मान लेंगे। Agreement without consideration, agreement without consideration, तो अगर एग्रीमेंट के अंदर कंसिडरेशन नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन जाएगा। लेकिन इस सेक्शन के कुछ एक्सेप्शन भी हैं, इसके कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, ठीक है। एक्सेप्शंस कहाँ लिखे हैं और देखते हैं बेटा, कहीं ना कहीं एक्सेप्शंस लिखे होंगे, बस एक सेकंड का टाइम देना।
ठीक है, ये यहाँ पे no consideration no contract normally ये होता है, यही तो यहाँ बोल रहा है कि एग्रीमेंट जो कंसिडरेशन के बिना नहीं रहेंगे वाइड रहेगा, या इसी चीज को बोलते हैं नो कंसिडरेशन नो कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये पढ़ेंगे अभी हम लोग। तो इसके जो एक्सेप्शन हैं वो लिखे हुए हैं पेज नंबर चौदह में, तो हम यहाँ एक्सेप्शन लिख देते हैं भाई पेज नंबर चौदह, जिससे आप वीडियो देखो तो इस चीज को रेफर कर पाओ। तो नॉर्मली कह सकते हो एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन क्या होते हैं, वाइड होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी एग्रीमेंट हैं जो एक्सेप्शन में लिखे हुए हैं कि अगर कंसिडरेशन नहीं भी है तो भी उनको वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। अभी एक्सेप्शन में हम लोग पढ़ेंगे बेटा, चलो और बढ़ते हैं। शादी करने से रोकने का contract, agreement in restraint of marriage. ठीक है, मतलब किसी ऐसे बंदे से आप कॉन्ट्रैक्ट करो कि तुम कभी शादी नहीं करोगे, बात समझ लो। तो किसी को शादी ना करने के लिए, शादी ना करने के लिए प्रेरित करना, शादी करने से रोकने का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो भी वाइड कहा गया है। और अगर बिजनेस करने से रोकने का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो, restraint of marriage, restraint of business, restraint of trade, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को भी वाइड कहा गया है। यानी किसी को आप बिजनेस करने से रोक नहीं सकते। रोकने का मतलब है कोई कॉन्ट्रैक्ट करके आप उसको रोक नहीं सकते। रिस्ट्रेंट ऑफ लीगल प्रोसीडिंग, ठीक है, कोई लीगल प्रोसीडिंग में कोई गवाह है तो उसको गवाही देने से आप नहीं रोक सकते, या कोई भी लीगल प्रोसीडिंग चल रही है तो उसको बीच में आप रोक टोक नहीं सकते। इसलिए पुलिस कानून कहता भी है कि आप पुलिस के काम में बीच में ना पड़िए, आप कानून को बीच में ना लाइए। ठीक है, मतलब कानून में, कानून अपना काम कर रहा है तो उसमें आप बीच में उंगली ना करिए। ठीक है, कानून को अपना काम इत्मीनान से करने दीजिए जो भी काम है, क्योंकि उसको आप रोक नहीं सकते, वो वाइड हो जाएगा आपका। एग्रीमेंट जिसका मीनिंग अनसर्टेन है, ठीक है, जिसका मीनिंग ही सही नहीं है। जैसे एग्जाम्पल बताया था कि मान लीजिए आप बहुत सारी कुर्सियों में डील करते हो, किसी से एग्रीमेंट हो गया कि आप सौ कुर्सियाँ बेचोगे पचास रुपए में, लेकिन कौन सी कुर्सी बेचोगे, क्योंकि आपकी दुकान में पचहत्तर तरीके की कुर्सियाँ दिख रही हैं। प्लास्टिक की कुर्सी भी है, लकड़ी की कुर्सी भी है, प्लास्टिक के अंदर भी कई सारी कुर्सी हैं आपके पास, ठीक है, लोहे वाली भी कुर्सी है, स्टील वाली भी है, गद्दी लगी भी है, जाल भी लगा, दुनिया भर की हैं। तो आपने अगर एग्रीमेंट में ये लिखा ही नहीं कि कौन से टाइप की कुर्सी बेचेंगे, तो फिर इसका मतलब उसका मीनिंग क्या है बेटा, अनसर्टेन है, सही चीज नहीं लिखी है, तो ऐसे एग्रीमेंट भी वाइड हो जाते हैं।
By way of wager, wagering agreement, ठीक है, सट्टेबाजी वाले, शर्त लगाने वाले। वेजर का मतलब क्या होता है? शर्त। तो कोई शर्त वाले एग्रीमेंट होंगे तो वो भी वाइड कहा जाता है। जैसे आप देखते होंगे गली मोहल्ले में बच्चे हैं या बड़े भी होते हैं तो मैच वगैरह होता है तो उसमें आपस में पैसे लगा लेते हैं कि चलो इंडिया जीतेगी तो हम तुम्हें सौ रुपये देंगे, पाकिस्तान हार जाएगा तो तुम इतना पैसा दोगे, दुनिया भर की। तो ऐसे एग्रीमेंट को क्या बोलते हैं हम लोग? वेजरिंग एग्रीमेंट होते हैं। आपस में अगर वो पैसे नहीं भी देते हैं, नहीं भी लेते हैं तो कोर्ट कचहरी नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसे एग्रीमेंट क्या होते हैं बेटा? वेजरिंग एग्रीमेंट होते हैं, यानी उनको वाइड घोषित किया गया है पहले से ही। तो आप लोगों ने देखे, अच्छा तीन चार और हैं, और देख लेते हैं। एग्रीमेंट ऑफ इम्पॉसिबल इवेंट, आपने कह दिया अपनी गर्लफ्रेंड से या बीबी से कि भैया हम आपके लिए क्या करेंगे, चाँद तारे तोड़ के लिए आएँगे। इम्पॉसिबल इवेंट का एग्रीमेंट कर रहे हो, ठीक है। या आज आपके पास एक भी रुपया नहीं है और कब कुछ भी आपकी वर्थ नहीं है, कुछ भी वैल्यू नहीं है, मतलब कुछ भी इतने पैसे नहीं है, और कल कह रहे हो कि भैया आपके लिए हम ऑडी ले आएँगे, कहाँ से लिया होगे? इम्पॉसिबल इवेंट है, ठीक है। यानी जिसकी होने की संभावनाएँ बिल्कुल भी ना हो, अगर ऐसा आपने कह दिया, ऐसे एग्रीमेंट कर लिए, तो उनको भी पहले से वाइड कहा गया है। ये चीज हो ही नहीं सकती। कह दो कल सूरज नहीं निकलेगा, ऐसे कैसे हो जाएगा? बात समझ लो, बदली हो जाए, दिखाई ना पड़े, वो अलग की बात है, लेकिन सूरज ही नहीं निकलेगा ये तो गलत बात है। ठीक है, फिर एक और है बेटा यहाँ पे, इम्पॉसिबल एक्ट। इम्पॉसिबल इवेंट मतलब कोई घटना नहीं हो सकती। इम्पॉसिबल एक्ट मतलब आप नहीं कर सकते। आपने कह दिया एक हाथ से हम दीवार तोड़ देंगे, पूरी दीवार गिरा देंगे, एक ही मुक्के में पूरी दीवार गिर जाएगी, तो ये सब क्या है? इम्पॉसिबल एक्ट हैं, जो संभव नहीं है ऐसे एक्ट हो पाना, ठीक है। तो इनको भी वाइड कहा गया है, शुरुआत से ही इनको वाइड कहा गया है। In case of reciprocal promise, अगर एक दूसरे को कोई प्रॉमिस की गई है, to do thing legal and also other thing illegal, फिर से वही बात है कि रेसिप्रोकल प्रॉमिस करी गई है, एक चीज लीगल है उसमें एक चीज लीगल है, तो जो सेकंड सेट ऑफ प्रॉमिस है, मतलब जो इलीगल वाला है, उसको वाइड एग्रीमेंट कहा जाएगा। यानी एक पार्ट लीगल है, एक पार्ट इलीगल है, तो सेपरेट रहेगा। जो इलीगल वाला पार्ट है उसको वाइड बोलेंगे और जो लीगल वाला पार्ट है उसको वैलिड ही कहा जाएगा, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। तो होपफुली आप समझ पाए होंगे बेटा, ठीक है, कि कौन कौन से ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हैं जिनको एक्सप्रेसली डिक्लेयर किया गया है वाइड।
ठीक है, तो हो सकता है एमसीक्यू में इसमें बना दे कि कौन सा ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसको expressly declare not to be void. तीन इसमें से लिखेगा कोई और एक कोई बाहर का लिख देगा, तो जब सामने आएँगे तो आपको याद आना चाहिए। मतलब इनको ये नहीं कि आपको रटोगे, एमसीक्यू में सबसे बड़ी फायदेमंद चीज यही है कि आपको कोई चीज रटनी नहीं पड़ती है, बस आपको मल्टीपल टाइम रीडिंग कर लेना है, दो तीन चार बार रीड कर लेना है कि सामने चीज आए जाए तो आपको याद आ जाए, हाँ हाँ ऐसा लिखा था, ऐसा नहीं लिखा था, ये पॉइंट उन पॉइंटों में था, ये पॉइंट वहाँ पे नहीं था, ये बातें आपको याद आ जाएँ बस। ठीक है, कोई भी चीज ये नहीं है एमसीक्यू पेपर में नहीं आएगा कौन कौन सा अच्छा नाम लिखिए बारह कॉन्ट्रैक्ट के, ऐसे एग्रीमेंट जिनको वाइड डिक्लेयर किया गया है उनके नाम लिखो। तो डिस्क्रिप्टिव होता तो संभव होता, तब तो रट के जाना पड़ता हम लोग को, लेकिन ऑब्जेक्टिव पेपर में इस चीज की बचत होती है। कोई भी चीज आपको रट के नहीं जानी है, सब आपको दो तीन चार बार पढ़ लेनी है, रीडिंग कर लेनी है, जिससे वो चीज अगर सामने आती है तो हमें ये याद आ जाए कि ये पॉइंट वहाँ लिखा हुआ था, ठीक है, या नहीं लिखा हुआ था। ऐसी बातें हम लोग को याद आ जाए बस। और आगे बढ़ते हैं बेटा, consideration, legality of object and consideration, इसके बारे में देखो क्या इंफॉर्मेशन बताई गई है यहाँ। तो कंसिडरेशन का मतलब हमने पहली क्लास में ही बता दिया था, consideration means something in return. ठीक है, एक वाक्य में अगर कंसिडरेशन को कहा जाएगा तो जो भी आपको रिटर्न में मिलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, consideration. When someone promise to do, वही बातें लिखी हुई हैं कि जो भी प्रॉमिस करी गई है उसके विपरीत में जो भी आपको मिलेगा that is consideration. और सेक्शन 25 कहता है कि अगर कोई एग्रीमेंट है जिसमें कंसिडरेशन नहीं है तो उसको वाइड कहा जाता है। इसी चीज को बोलते हैं नो कंसिडरेशन नो कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, यानी अगर कोई कंसिडरेशन नहीं है तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है, ये सेक्शन 25 बताता है। लेकिन सेक्शन 25 के कुछ अभी हम लोगों ने पढ़े थे कि कुछ एक्सेप्शन है जो अभी आगे हम लोग को पढ़ेंगे, अगले ही पन्ने पे वो एक्सेप्शन यहाँ पे आ रहे हैं। तो पहले कंसिडरेशन का मतलब समझ लें, फिर कंसिडरेशन के लिए कुछ रूल्स लिखे हुए हैं, पढ़ सकते हैं यहाँ, एक दो डेफिनेशन लिखी हुई है, यहाँ से रीड कर लेना हल्का हल्का। रूल्स रिगार्डिंग कंसिडरेशन, पहला, consideration must move at the desire of promiser. तो जो प्रोमिसर है, जिस वे में उसने कंसिडरेशन कहा है, उसकी इच्छा के अनुसार कंसिडरेशन मिलना चाहिए। ठीक है, तो वही लिखा हुआ है, it must move at the desire of promiser, any act और absence at the desire of the third party is not consideration. किसी तीसरे के अगर अनुसार दे रहे होगे तो उसको कंसिडरेशन नहीं कहा जाएगा।
दूसरा point, consideration may move from promisee और एनी अदर पर्सन। जैसे एग्जाम्पल समझो, मान लीजिए हम आपको पढ़ा रहे हैं, सपोज कर लो पैसे के लिए पढ़ा रहे हैं, अभी तो जो आपकी क्लास चल रही है यूट्यूब पे जो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो रेगुलर बच्चे हमारे क्लास में पढ़ते आते हैं उनसे भाई पैसे लेते हैं, पेमेंट लेते हैं। तो मान लीजिए कोई सब्जेक्ट उनको पढ़ा रहे हैं और हमने कहा है कि बेटा जो फीस होती है आपकी, ठीक है, सपोज कर लो दस हज़ार फीस है, तो हमने कहा जो भी आपकी दस हज़ार रुपये फीस है वो सिर्फ और सिर्फ चेक से लेंगे बस। तो इसका मतलब है कि आपको पेमेंट चेक से करनी पड़ेगी, हमारी इच्छा के अनुसार करना पड़ेगा अगर पढ़ना चाह रहे हो तो। क्योंकि कांटेक्ट करते समय जब क्लास में आओगे तभी मैं बता दूंगा कि पेमेंट हम एक नंबर में लेंगे, चेक से लेंगे। अगर आपकी इच्छा हो तो आप पढ़िए, नहीं इच्छा हो तो ना पढ़िए, बात समझ लो। तो कांटेक्ट करते समय ही बता दिया जाएगा और उस समय आप एग्री हो गए हो तो हमारे डिजायर के हिसाब से आपको कंसिडरेशन पे करना पड़ेगा। दूसरा, कंसिडरेशन कौन देगा? आप भी दे सकते हो यानी प्रोमिसी, या कोई और भी दे सकता है। मान लीजिए आप कंसिडरेशन नहीं, आपके पिताजी आ गए फीस जमा करने, तो ये थोड़ी ना होगा कहने नहीं हम जिसको पढ़ाएं उसी से पैसा लेंगे, आपसे नहीं ले सकते हम, बात समझ लो। तो प्रोमिसी भी दे सकता है, यानी कंसिडरेशन में मूव फ्रॉम किससे आ सकता है? प्रोमिसी से भी आ सकता है, या कोई दूसरा व्यक्ति भी उसके बदले में पैसे चुका सकता है, तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। वही चीज यहां पे लिखी है, consideration may move from promisee और एनी अदर पर्सन। फिर कंसिडरेशन की कोई वैल्यू होनी चाहिए, ऐसा कंसिडरेशन ना हो जिसकी वैल्यू ही ना हो, बात समझ रहे हो। तो कह सकता है consideration must be something of value, जिसकी कोई वैल्यू हो उसी को कंसिडरेशन कहा जाएगा, जिसकी कोई वैल्यू नहीं होगी वो कहेगा कंसिडरेशन। फिर इट मे बी कंसिडरेशन क्या हो सकता है? कंसिडरेशन का मतलब नहीं कि सिर्फ पैसे ही हो, कंसिडरेशन कोई एक्ट भी हो सकता है, ऑब्स्टेंस भी हो सकता है, मतलब किसी चीज को मना करना भी हो सकता है, फॉरबेरेंस भी हो सकता है, या रिटर्न प्रॉमिस भी हो सकता है। यानी कंसिडरेशन पॉजिटिव एक्ट भी हो सकता है, निगेटिव एक्ट भी हो सकता है, कोई प्रॉमिस भी हो सकता है, पैसे में भी हो सकता है, काइंड में भी हो सकता है। ये सारी बातें यहां लिखी हैं। कंसिडरेशन प्रेजेंट हो सकता है, मतलब तुरंत ही लेन देन कर लेंगे, या हो सकता है कंसिडरेशन हम पहले चुका चुके हो, पास्ट कंसिडरेशन हो सकता है कंसिडरेशन फ्यूचर में हो, तो इसको कहा जाता है कंसिडरेशन में बी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। ठीक है, तो कंसिडरेशन तुरंत भी हो सकता है, वही लिखा है देखो यहाँ अकॉर्डिंग टू इंडियन लॉ, ये देखो शुद्ध हिंदी में लिखा है, consideration may be past, present और फ्यूचर। तो पास्ट भी हो सकता है, प्रेजेंट भी हो सकता है और फ्यूचर में भी हो सकता है। और कंसिडरेशन अनलॉफुल बिल्कुल नहीं होना चाहिए, यानी कंसिडरेशन मस्ट बी लॉफुल।
ठीक है, इसके बाद टाइप ऑफ कंसिडरेशन में वही कंसिडरेशन है, तीन टाइप के होते हैं, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, वही लिखा हुआ है। तीन टाइप के होते हैं बेटा, पास्ट, प्रेजेंट और future. Past consideration, present consideration और फ्यूचर कंसिडरेशन। पास्ट में होता है कि कंसिडरेशन हम पहले पे कर चुके हैं, प्रेजेंट में होता है कि साथ साथ दोनों होंगे, और फ्यूचर का मतलब होता है कि फ्यूचर डेट पे हम कंसिडरेशन पे करेंगे। इसके बाद वो बात आती है बेटा एक्सेप्शन वाली कि सेक्शन 25 में कौन कौन से एग्रीमेंट ऐसे हैं जिनमें कंसिडरेशन नहीं भी होगा तो भी उनको कॉन्ट्रैक्ट कहा जाएगा। पहला, promise made on account of natural love and affection. आपने अपनी महबूबा जी को कोई प्रॉमिस कर दिया, नेचुरल लव एंड अफेक्शन में कोई प्रॉमिस कर दिया है, तो भले उसके बदले में आपको कुछ नहीं मिल रहा है, ठीक है। मान लीजिए आप भैया कोई डेट पे गए हैं, कहीं गए हुए हैं, या आपकी वाइफ हैं, ठीक है, और एनिवर्सरी वाले दिन आपने कोई प्रॉमिस कर दिया उनसे कि भाई हम आपको ये चीज़ ला के देंगे, और उन्होंने रिटर्न में लिखवा लिया आपसे, मतलब जो भी आप ओरली बोल रहे हो उन्होंने कहा नहीं नहीं हम ओरल नहीं मानेंगे ना, लिख के दो। सौ रुपए का स्टैम्प पेपर मंगाया अपने भाई के हाथ में और तुरंत आपसे लिखा पढ़ी करवा ली, भले उस एग्रीमेंट में वो नहीं है कंसिडरेशन, आपको कुछ नहीं मिलने वाला, आप दे रहे हो, तब भी वो वैलिड एग्रीमेंट माना जाएगा, क्योंकि वो सेक्शन 25 के एक्सेप्शन में फॉल कर रहा है। तो नेचुरल लव एंड अफेक्शन में जो एग्रीमेंट किए जाते हैं, जो प्रॉमिस किए जाते हैं, उनमें अगर कंसिडरेशन नहीं भी होगा तब भी उनको वैलिड कहा जाएगा। दूसरा, कंपनसेट फॉर वॉलंटरी सर्विस, ठीक है, तो कभी अगर कोई मान लीजिए हमने अपनी इच्छा से कोई सर्विस दी है और उसके कंपनसेशन में कोई पैसे पे कर रहे हो, तो वो भी उसमें भी ये नहीं होगा कंपनसेशन दे रहे हैं तो कहना हमें क्या मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है, तब भी वो वैलिड माना जाएगा। Promise made to pay a time barred डेप्ट, बैड डेप्ट सुना ही होगा, एक बार बैड डेट्स हो जाते हैं तो जो सेलर रहता है उसको क्या कर देता है, राइट ऑफ कर देता है पीएल अकाउंट से, और कॉपी किताब से उस डेटर का नामो निशान मिट जाता है। ठीक है, यही सिंपल सी भाषा होती है। मान लीजिए फिर वो डेटर आ गया वापस, उसने कहा भाई हम पैसे दे देंगे, यानी प्रॉमिस कर रहा है कि जो टाइम बार्ड डेट हो गया है, मतलब जिसको बैड डेट्स मान के आपने राइट ऑफ कर दिया है, उसको वो दे देगा। तो ऐसे प्रॉमिस में भी, मतलब फिर हमने कहा अच्छा भाई लिख के दे दो, पिछली बार तो तुम दे के नहीं गए थे, भाग गए थे भाई, ऐसा करो इस बार हम एग्रीमेंट लिखवा लेते हैं कि तुमने जो पैसा था, जो हमारा बैड डेट्स हो गया था, हमने राइट ऑफ कर लिए थे दो हजार रुपए, अब तुम देने का प्रॉमिस कर रहे हो हमको, रिटर्न में लिखवा लेगा। इस प्रॉमिस के बदले में उसको भले कुछ नहीं मिल रहा है, तब भी ये वैलिड माना जाएगा।
कंप्लीटेड गिफ्ट, ठीक है, किसी को भी कोई गिफ्ट देने का वादा आप कर लेते हो तो गिफ्ट डीड बनती है। अगर गिफ्ट डीड में कंसिडरेशन नहीं, गिफ्ट का मतलब ही होता है कि आप फ्री में दे रहे हो तभी तो गिफ्ट हुआ। अगर पैसा लेके आप कोई चीज दे दोगे तो काहे का गिफ्ट। तो कंप्लीटेड गिफ्ट, ठीक है। क्रिएशन ऑफ एजेंसी, एजेंसी तो सुना ही होगा आपने पार्टनरशिप के अंदर कि जो पार्टनर्स होते हैं वो एक दूसरे के एजेंट होते हैं, ठीक है। तो जो भी एक पार्टनर के ऊपर अगर मान लीजिए कोई कॉन्सिक्वेंसेस आते हैं तो दूसरे पार्टनर के ऊपर अपने आप वो लागू हो जाते हैं और वो काम उसको करना पड़ जाता है, भले उससे कोई एग्रीमेंट किया गया हो चाहे ना किया गया हो। मान लीजिए किसी फर्म से आपने कोई एग्रीमेंट किया तो उसके पार्टनर अपने आप उस चीज में इनबिल्ट हो जाते हैं। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी, कंपनियाँ गारंटी देती हैं कि आपका मोबाइल खराब हो जाएगा तो सही करके देंगे, वारंटी गारंटी। तो इन केस में भी अगर कंपनी को वापस थोड़ी ना मिलता है, कंपनी ने वारंटी दी, आप खराब करते हो फिर भी सही करके देती है, तो सही करने के बदले में उसको मिलता क्या है, कुछ नहीं मिलता, ठीक है, फिर भी वो सही करके देती है क्योंकि उसने वारंटी दिया है। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी वारंटी, ठीक है, रेमिशन, ठीक है। तो इन सब के केस में क्या होता है बेटा कि अगर कंसिडरेशन नहीं भी है तब भी उसको क्या कहा जाता है, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहा जाएगा। सिर्फ कंसिडरेशन ना हो, बाकी कोई चीज नहीं होगी तो फिर वैलिड नहीं बनेगा। तो इन सब के केस में, यानी इन सब केसेस में अगर कंसिडरेशन नहीं भी है तो उसको वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहा जाएगा। इसको सेक्शन 25 के एक्सेप्शन कहा जाता है, ठीक है। इन चीजों को हमने हल्का हल्का यहाँ से समझा दिया है, बाकी अगले पन्ने में डिटेल में एक एक लाइन में लिखा हुआ है, तो इसको मतलब इसी चीज को खोल खोल के यहाँ लिख दिया है, तो इसको आप रीड कर लोगे बेटा, ठीक है। इसको आप खोल खोल के जो लिखा हुआ है उनका यहाँ से एक बार चाहो तो रीड कर सकते हो। इसके बाद समझो स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट। देखो अगर मान लीजिए हमारे और आपके बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो कोई इसमें स्ट्रेंजर आ सकता है कि नहीं आ सकता। यानी मान लीजिए सपोज कर लिए हमने आपसे कोई कॉन्ट्रैक्ट किया, भाई पढ़ाने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि हम आपको ये चैप्टर पढ़ाएँगे कॉन्ट्रैक्ट, और आप इसके बदले में हमें एक हजार रुपये फीस पे करोगे। तो अगर मान लीजिए हमने फीस ले ली और ना पढ़ाएँ तो आप मेरे ऊपर केस कर सकते हो, बिल्कुल सही बात है। या हमने आपको पढ़ा दिया, आप पैसे नहीं दे रहे हो तो हम आपके ऊपर केस कर सकते हैं। लेकिन हम दोनों के अलावा क्या कोई बीच में आके हमारे या आपके ऊपर केस कर सकता है क्या? मिस्टर सी आके क्या मेरे ऊपर केस कर सकते हैं, या मिस्टर सी आके ऊपर आपके ऊपर केस कर सकते हैं? मान लीजिए हमने पढ़ा दिया, आपने पैसा नहीं दिया, तो हम तो केस कर सकते हैं, क्या मिस्टर सी आपके ऊपर केस कर सकते हैं कि नहीं नहीं इन्होंने पढ़ाया है तो आप पैसे क्यों नहीं दे रहे हो? तो वही चीज है कि कब स्ट्रेंजर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आ सकता है ठीक है, यानी अगर कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं होता है, कॉन्ट्रैक्ट में कोई कमी रह जाती है, तो कोर्ट में कौन लेके जा सकता है कॉन्ट्रैक्ट में? तो जो पार्टी होती है वो तो कोर्ट में जा ही सकती हैं, कभी-कभी स्ट्रेंजर भी कोर्ट में जा सकते हैं। इसी को बोला जाता है doctrine of privity of contract. ठीक है, doctrine of privity of contract या स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट, कब कब स्ट्रेंजर जा सकता है। ठीक है, तो वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो नॉर्मली कोई स्ट्रेंजर स्यू नहीं कर सकता। ठीक है, मतलब ये लिखा हुआ stranger to contract can not sue upon the contract. Simple सी बात है कि स्ट्रेंजर कॉन्ट्रैक्ट में स्यू नहीं कर सकता, स्यू का मतलब कोर्ट में लेके नहीं जा सकता। लेकिन इस बात के कुछ एक्सेप्शन हैं, यानी इन इन केसेस में, इन इन केसेस में कोई स्ट्रेंजर भी जा सकता है कॉन्ट्रैक्ट को कोर्ट के अंदर लेके। ठीक है, कब कब? बेनिफिशरी ऑफ अ ट्रस्ट। तो अगर कोई ट्रस्ट का बेनिफिशरी है, ठीक है, तो जो ट्रस्ट बनाया जाता है उसमें एक आदमी बेनिफिशरी होता है। तो अगर बेनिफिशरी को कुछ नुकसान हो रहे होंगे, आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है किसी ट्रस्ट से, तो ट्रस्ट तो आपके ऊपर केस ठोक ही सकता है, लेकिन जो ट्रस्ट का बेनिफिशरी होगा वो भी डायरेक्टली आपके ऊपर केस चल कर सकता है अगर उसका कोई नुकसान हो रहा होगा तो, क्योंकि ट्रस्ट का जो भी बेनिफिट होता है वो उस बेनिफिशरी को जाता है। तो अल्टीमेटली ट्रस्ट का नुकसान होने का मतलब ही है कि उसके बेनिफिशरी का नुकसान होगा। तो बेनिफिशरी भी, कॉन्ट्रैक्ट आपने ट्रस्ट से किया, बेनिफिशरी से नहीं, लेकिन बेनिफिशरी भी उस केस में आपके ऊपर स्यू कर सकता है, यानी केस कर सकता है। प्रोविजन इन मैरिज सेटलमेंट, ठीक है, तो जो मैरिज के सेटलमेंट होते हैं डिवोर्स वगैरह के केस में, तो उसमें थर्ड पार्टी भी कोई आके आपके ऊपर स्यू कर सकती है। ठीक है, तीसरा, प्रोविजन ऑफ मेंटेनेंस और marriage expenses of female member under family agreement. ठीक है, तो जो एच यू एफ होते हैं, एक होता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, उसके अंदर जो फीमेल मेंबर रहते हैं, ठीक है, तो उनको मेंबर नहीं माना जाता। मतलब जो फीमेल पर्सन घर की होंगी उनको एच यू एफ का मेंबर नहीं माना जाता है। अगर आपने हल्का फुल्का एच यू एफ के बारे में पढ़ा होगा थोड़ा बहुत तो आपको आइडिया होगा। ठीक है, तो एच यू एफ में जो फीमेल मेंबर्स होते हैं घर के, उनको मेंबर नहीं माना जाता है, फीमेल पर्सन होते हैं उनको मेंबर नहीं माना जाता है, लेकिन वो अपनी मैरिज के खर्चे के लिए अपनी फैमिली को यानी एच एफ को सू कर सकती हैं। अगर उनके शादी के लिए खर्चा नहीं दे रहा है कोई तो उनको केस कर सकती हैं। तो वही लिखा है प्रोविजन फॉर मेंटेनेंस, ठीक है, और marriage expenses of female member under the family agreement, ठीक है, family arrangement. Assignee of a contract, इनके बारे में भी हमने हल्का हल्का ओवरव्यू दे दिया है, बाकी लाइन बाय लाइन यहां चाहो तो यहां से आप पढ़ सकते हो।
ठीक है, असाइनी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, एक्नॉलेजमेंट ऑफ लाइबिलिटी, अगर लाइबिलिटी आपने कोई एक्नॉलेज कर दी, एग्जांपल समझो इसका, मान लीजिए मिस्टर एक्स थे जिनकी डेथ हो गई और मिस्टर एक्स जो है, मिस्टर एक्स के ऊपर उधारी है दस हजार रुपए की, किसको देने हैं पैसे? मिस्टर वाई को। ठीक है, तो मिस्टर वाई मिस्टर एक्स के घर में आते हैं, उनका लड़का मिलता है, कहा अच्छा भाई आपके पिताजी की डेथ हो गई है वो नामा का। ठीक है, उसके बाद कहा नहीं आपके पिताजी ने हमसे यार दस हजार रुपये उधार लिए थे, तो वो अरे वापस चुका दो, तो प्रॉपर्टी इतनी छोड़ के गए हैं। और मिस्टर एक्स के सन ने उसको एक्नॉलेजमेंट कर लिया, मतलब स्वीकार कर लिया है कि हम तुम्हें पैसे दे देंगे। तो फिर अब देखो जो पैसे का लेन देन का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था वो एक्स और वाई के बीच में हुआ था, जबकि मिस्टर एक्स जो है उनको भी मिस्टर एक्स का जो सन है उन्होंने स्वीकार कर लिया, एक्नॉलेजमेंट कर दिया है लायबिलिटी की, तो फिर उसका पेमेंट उनको करना पड़ेगा। ठीक है, यानी वो भी कॉन्ट्रैक्ट में आ सकते हैं। एजेंसी कॉन्ट्रैक्ट, एजेंसी में हमने बताया था जो एक दूसरे के एजेंट होते हैं पार्टनरशिप में। ठीक है, तो इन सब में के केस में स्ट्रेंजर भी, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट को कोर्ट में लेके जा सकते हैं, कोर्ट में सू कर सकते हैं। तो ये ऐसे ऐसे केसेस हैं जहां पे स्ट्रेंजर भी आ सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, मतलब कॉन्ट्रैक्ट को ले जा सकते हैं कोर्ट तक। तो इनके बारे में डिटेल में यहां लिखा हुआ है, तो एक बार बेटा घर पे इसको रीड कर लेना तो मजा आ जाएगा आपको। अगला पॉइंट, कैपेसिटी ऑफ पार्टी और फ्री कंसेंट, दो बातें हैं। तो कैपेसिटी मतलब पार्टी जो होंगी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, उनके अंदर क्या कैपेसिटी होनी चाहिए। ठीक है, तो कैपेसिटी कब कहा जाता है, मतलब कब पार्टी कॉम्पिटेंट है, कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, तो कब माना जाता है कि जो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी है वो कॉम्पिटेंट है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। पहली बात तो वो माइनर नहीं होना चाहिए। लिखा है पर ये टाइप के पर्सन को कॉम्पिटेंट नहीं माना गया है। अगर माइनर है तो कॉम्पिटेंट नहीं है, मतलब मेजर होने चाहिए, ऐसे कहो। अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए। अनसाउंड माइंड का मतलब पागल वगैरह। ठीक है, तो अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए, यानी साउंड माइंड होना चाहिए। कैपेसिटी में क्या है, साउंड माइंड होना चाहिए, और जिसको कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए डिस्क्वालीफाई ना किया गया हो। तो कहने का मतलब है कि कैपेसिटी में क्या आता है कि बंदा माइनर नहीं होना चाहिए, यानी कि ये बोलो ना कि मेजर होना चाहिए। दूसरी बात, अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए, यानी ये बोलो कि साउंड माइंड होना चाहिए। और तीसरा, जिसको डिस्क्वालीफाई ना किया गया हो।
ठीक है, who is disqualified for contracting by some law. किसी भी लॉ में, चाहे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में या किसी भी लॉ में जो इंडिया में चल रहे हैं, उनमें अगर डिस्क्वालीफाई किया गया है किसी पर्सन को या ग्रुप ऑफ पर्सन को, तो उनसे भी आप कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि उनकी कैपेसिटी नहीं है आपसे कॉन्ट्रैक्ट करने की। अब इन तीनों पॉइंट को यहाँ खोल के लिखा गया है और पढ़ते हैं। माइनर का मतलब बताया गया है कि जिसकी 18 साल की एज नहीं होती है, जो 18 साल की एज को अटेंड नहीं करता है, 18 साल भी हो जाएगा तो मेजर कहा जाएगा, समझ लेना। 18 से नीचे वाले को माइनर और 18 से ऊपर वाले को मेजर कहा जाएगा, ठीक है। पोजीशन ऑफ माइनर, अगर माइनर से कोई कांटेक्ट कर लिया तो एक ये वर्ड याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखती, agreement with minor is void ab initio. Ab initio का मतलब होता है शुरुआत से ही, यानी अगर कोई माइनर से आपने कांटेक्ट किया है तो वो शुरुआत से ही वाइड है, इसको बोलते हैं वाइड एब इनिशियो। एमसीक्यू कैसा बनाएगा, an agreement with minor is, नीचे चार ऑप्शन होंगे, void, valid, voidable, legal, illegal, void ab initio, पांच छह ऑप्शन दे देगा। तो ध्यान रखना ये वर्ड, ये लाइन डिक्टो आपको याद होनी चाहिए। जैसे ही माइनर से कोई एग्रीमेंट आए समझ जाना वाइड एब इनिशियो है। एक नंबर का एमसीक्यू बहुत आराम से यहां से बन जाता है, अक्सर एग्जाम में देखा गया है। तो इस वर्ड को ध्यान रखोगे तो वो एक नंबर आप गेन कर पाओगे। चलो आगे बढ़ते हैं, और इस बार तो एमसीक्यू आपके आ रहे हैं दो नंबर के, तो आप तो दो नंबर गेन कर पाओगे बेटा। The law of estoppel does not apply against minor. It means minor can always his plead his minority despite earlier misrepresenting to be a minor. यानी कुल मिला के क्या है कि अगर माइनर से आपने कोई एग्रीमेंट कर दिया तो वो प्लीड करता रहेगा, मतलब अपनी माइनॉरिटी को लेके गिड़गिड़ा सकता है, अरे भैया हम तो माइनर हैं, हम तो माइनर हैं, समझ लो। कहीं भी जाके कह देगा हम तो माइनर हैं, तो बोलो काम खत्म हो जाएगा, सिस्टम समझ लो। तो माइनर क्या कर सकता है, हमेशा अपनी माइनॉरिटी को प्लीड कर सकता है, यानी वो गिड़गिड़ा सकता है, वो कह सकता है, ठीक है, माइनर कार्ड प्ले कर लेगा एक तरीके से कह लो। फिर डॉक्ट्राइन ऑफ रिस्टिट्यूशन, रिस्टिट्यूशन का मतलब होता है कि मान लीजिए सपोज कर लो साढ़े सत्रह साल की एज में आपने कोई कांटेक्ट कर लिया किसी से, मतलब किसी बच्चे से कोई कांटेक्ट किया जिसकी उम्र साढ़े सत्रह साल है, और आधे साल बाद वो क्या हो जाएगा, मेजर हो जाएगा। तो ये नहीं कि ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो गया आपका, क्योंकि जिस समय आपने किया था कॉन्ट्रैक्ट उस समय तो उसकी उम्र कितनी थी, साढ़े सत्रह साल, यानी कि माइनर था। तो ये नहीं होगा कि मेजर हो जाए तो यही कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा। कहेगा नहीं नहीं भैया, जब तो कॉन्ट्रैक्ट करे थे तब तो तुम माइनर थे, लेकिन आज की तारीख में तो तुम मेजर हो गए हो, अब तो कॉन्ट्रैक्ट सही हो गया है, अब आप क्या करिए, अब कॉन्ट्रैक्ट पूरा करिए, ऐसा नहीं माना जाएगा। इसी को बोलते हैं doctrine of restitution does not apply against minor and no relief can be granted. आपको कोई रिलीफ इससे नहीं मिल पाएगी। यही चीज को फिर से लिखा है, no rectification of attaining majority, यानी अटेन मेजोरिटी जब अटेन कर पाओगे तो कोई भी रेक्टिफिकेशन नहीं होगा, कोई भी चीजें सही नहीं होंगी। जिस समय आपने कॉन्ट्रैक्ट किया था उस समय अगर कोई माइनर था तो वो कॉन्ट्रैक्ट लाइफ टाइम ही क्या माना जाएगा, वाइड एब एन इशू ही माना जाएगा। बात समझ रहे हो? और आगे क्या है भैया, contract beneficial to minor. Minor से कोई कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो जो माइनर के फायदे के लिए हो। मतलब अगर आप माइनर से कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो, ठीक है, तो वाइड तो है, आप माइनर के ऊपर कोई केस नहीं कर पाओगे, माइनर कोई पैसा नहीं चुका रहा तो आप माइनर के पास नहीं जा सकते, लेकिन आपने अगर माइनर के पैसा नहीं चुकाया तो माइनर कोर्ट में खींच सकता है आपको। सिस्टम समझ रहे हो? यानी माइनर क्या होता है, किसी कॉन्ट्रैक्ट का बेनिफिशियरी हो सकता है, लेकिन माइनर के ऊपर कोई लायबिलिटी असाइन नहीं की जा सकती। ठीक है, माइनर को एजेंट बना सकते हो, यहां लिखा हो minor can be appointed agent but he is not personally liable to any of his act. Partnership में भी बोला गया है कि किसी भी माइनर को आप पार्टनर नहीं बना सकते, और अगर माइनर को आप पार्टनर बनाते हो तो उसकी कोई लायबिलिटी नहीं होगी, वो पर्सनली लायबल नहीं होगा। आप पार्टनरशिप में अगर पढ़ा होगा आपने, हल्का फुल्का भी ध्यान होगा, तो आपको ये पता होगा कि पार्टनरशिप में जो पार्टनर्स की लायबिलिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है, लेकिन अगर किसी माइनर को पार्टनर बना दिया गया है तो वो पर्सनली लायबल नहीं होगा। यानी उसकी लायबिलिटी क्या है, जो भी उसने कैपिटल लगाई है ज्यादा से ज्यादा वही पैसा वो उसका जा सकता है। घर से कोई एसेट लाके आपको नहीं देगा। अगर मान ली पूरी फर्म डूब भी जाती है तो बाकी पार्टनर्स की सब घर गृहस्थी बिक जाएगी, लेकिन माइनर के साथ ऐसा नहीं होगा। माइनस लायबिलिटी फॉर नेसेसिटीज, ठीक है, minus liability for necessity. If somebody has supplied a minor और his dependent with necessities, minor's property is liable but minor can not be held personally liable. यानी अगर मान लीजिए कोई आपको रोड पे चलता हुआ बच्चा मिल जाए माइनर, इसको एग्जाम्पल से समझो बेटा। अगर मान लीजिए आपको रोड पे कोई माइनर चाइल्ड मिल गया ठीक है, उससे आपने पूछा बेटा कहाँ रहते हो, कैसे, हमें कुछ याद नहीं, हम बहुत छोटे हैं, समझ रहे हो, उसको अपने माँ बाप का पता नहीं पता है, ठीक है, या एड्रेस नहीं पता चल पा रहा, तो आप उसको कहीं भी छोड़ नहीं पाओगे। और आपको लगा कि यार बहुत ज़्यादा छोटा बच्चा तो इसको घर ले चलते हैं, ठीक है, और बाद में आपने मान लीजिए उसको लीगली अडॉप्ट कर लिया, तो उसको जो भी वो 18 साल तक जब तक नहीं होगा तब तक उसको माइनर कहेंगे। तो जो भी आपने उसको नेसेसिटी सप्लाई करी होंगी, रोटी कपड़ा मकान पढ़ाई लिखाई, जो जरूरत की चीजें हैं, उस सप्लाई करने में जो भी आपके पैसे खर्चा हुए होंगे, जब वो मेजर हो जाएगा तो जितना भी आपने खर्चा किया होगा, अगर माइनस के पास कोई प्रॉपर्टी है तो उस प्रॉपर्टी से आप अपने पैसे रिकवर कर सकते हो, लेकिन पर्सनली उससे कोई कांड नहीं करवा सकते आप। मान लीजिए माइनर के पास पैसे नहीं है तो माइनर से नहीं कह सकते कि तुम हमारे लिए 4 साल काम करो कहीं, बात समझ रहे हो? यानी माइनर पर्सनली तो लाइबल नहीं होगा, लेकिन माइनर्स की प्रॉपर्टी से वो पैसे तुम रिकवर कर सकते हो। लीगल वे दिया गया है आपको कि अगर माइनर्स को आप कोई नेसेसरी सप्लाई करते हो तो जब वो मेजर हो जाएगा तो उसकी प्रॉपर्टी से आप अपने पैसे की भरपाई कर सकते हो। प्रूफ आपको देना पड़ेगा कहाँ कहाँ कितने कितने कैसे कैसे पर्चा किए हैं। कोर्ट आपके साथ है, कोर्ट आपको रिकवर करके वो पैसे देगा। ठीक है, एक दो पॉइंट और लिखे हुए बेकार से, तो इनको अपना रीड कर लेना, फर्जी बातें लिखी हुई हैं, टाइम नहीं बर्बाद कर रहे, आगे बढ़ रहे हैं। तो ये तो भाई माइनर के बारे में इंफॉर्मेशन लिखी है, ठीक है। इसके बाद साउंड माइंड पर्सन, ठीक है, जो दूसरा पॉइंट था भाई माइनर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। दूसरा पॉइंट कि अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए, मतलब साउंड माइंड कब कहा जाएगा, तो साउंड माइंड पर्सन किसको कहा जाता है, ठीक है। तो a person is said to be sound mind for the purpose of making contract if at the time when he make it he is capable of understanding it और forming a rational judgement of it. ठीक, दुनिया भर की बातें बताई गई, मतलब जिस समय कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा होगा वो अगर उस कॉन्ट्रैक्ट को समझने में कैपेबल है, कॉन्ट्रैक्ट को समझ सकता है, बातें समझ रहा है, सुन रहा है, देख रहा है, तो फिर ऐसे पर्सन को साउंड माइंड पर्सन बोलते हैं। ठीक है, फिर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात लिखी है, a person who is usually of unsound mind. Usually का मतलब ज्यादातर, मतलब एक पर्सन है जो ज्यादातर पागल रहता है, साउंड अनसाउंड माइंड रहता है, but occasionally of sound mind. मतलब एक पर्सन है जो ज्यादातर अनसाउंड माइंड रहता है, लेकिन कभी-कभी उसका दिमाग सही हो जाता है, साउंड माइंड होता है। ये आप देखते भी होगे प्रैक्टिकल लाइफ में कि कभी कोई एकदम होता है दिमाग का कमजोर बच्चा है या पागल टाइप का है, और कभी-कभी इतनी सही बात करता है, ये पागल कैसे यार एकदम सही बात कर रहा है ये तो। तो यही होता है कि नॉर्मली तो वो अनसाउंड माइंड है, लेकिन ओकेजनली कभी-कभी उसका दिमाग साउंड माइंड की तरह बिहेव करता है।
May make a contact when is sound mind. तो अगर जब वो साउंड माइंड था तब उससे कोई कांटेक्ट किया है तो बिल्कुल सही कांटेक्ट माना जाएगा, लेकिन जब वो अनसाउंड माइंड था जब उससे कोई कांटेक्ट किया है तो उस कांटेक्ट को सही नहीं मानेंगे, वाइड मानेंगे। इसका उल्टा भी यहाँ लिखा है कि नॉर्मली तो वो साउंड माइंड रहता है, लेकिन कभी-कभी अनसाउंड माइंड का होता है, तो जब वो अनसाउंड माइंड का होगा तो कांटेक्ट नहीं कर सकते। यानी वो ज्यादातर क्या रहता है हमसे मतलब नहीं, जिस समय कांटेक्ट किया जा रहा है उस समय अगर वो साउंड माइंड है तो कांटेक्ट सही है, और उस समय वो अनसाउंड माइंड है तो कांटेक्ट बेकार है, वाइड है। बात समझ गए? अब साउंड माइंड के कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं कि कब उसको साउंड माइंड कहेंगे, कब नहीं कहेंगे। A patient in a lunatic asylum who is an interval of sound mind may contact during those interval. तो कह रहे हैं कोई अगर मान लीजिए पेशेंट है जिसको दौरे पड़ते हैं, तो जब दौरा नहीं पड़ रहा होगा, मतलब कुछ उसके अंदर इंटरवल्स आते हैं बीच बीच में ऐसे होते हैं जब वो साउंड माइंड का हो जाएगा, तो उस साउंड माइंड, ठीक है, उस साउंड माइंड के दौरान वो कॉन्टेक्ट कर सकता है। अ सेन मैन, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा पी रखा है, जिसने कॉन्टेक्ट को समझने की ज़रूरत नहीं है, या बहुत ज़्यादा उसको हाईली फीवर आ रहा है, तो उसको भी साउंड माइंड नहीं कहते हैं। ठीक है, तो कुछ यहाँ पे लिखे हुए हैं दो चार बातें जिसको साउंड माइंड नहीं कहेंगे, पागल, ये सब चीजें इसके अंदर आती हैं आपकी। फिर कुछ और है अदर डिस्क्वालीफाइड पर्सन, तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, ठीक है, अदर डिस्क्वालीफाइड पर्सन कौन कौन से हैं? पहला एलियन एनिमी, विदेशी शत्रु। तो जो विदेशी शत्रु रहता है उससे कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते। सपोज कर लो, जैसे मान लीजिए पाकिस्तान से चाइना से अक्सर हम लोग की क्या करती है, झड़प चलती रहती है, और गवर्नमेंट ने एक दिन मान लिया डिक्लेयर कर दिया कि भाई अब युद्ध होगा, तो युद्ध के समय जब तक वो युद्ध खत्म नहीं हो जाएगा, जब तक चीज़ें नॉर्मल नहीं हो जाएँगी, तब तक ऐसे देशों से जो भी आदमी रहेंगे उनको एलियन एनिमी घोषित कर दिया जाएगा, उनसे आप कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, विदेशी शत्रु और अर्सन। फॉरेन सेवियर ऑफ एम्बेसडर्स, ठीक है, तो जो एम्बेसी होती हैं, जैसे मान लीजिए इंडिया है, तो इंडिया का जो एम्बेसी होगा बाहर की कंट्रीज में होगा, कि मान लीजिए बाहर की कंट्री से कोई इंडिया आना जाता है तो उनका जो पासपोर्ट वगैरह होगा वहां पे अपना देखा जाता है, वीजा वगैरह बनाने का काम किया जाता है। तो जो एम्बेसडर्स रहते हैं उनको भी रोका गया है कि आप किसी से कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, कन्विक्ट मतलब दोषी, ठीक है, तो जो दोषी लोग रहते हैं उनसे भी कोई कांटेक्ट नहीं किया जा सकता। कन्विक्ट की हिंदी क्या होती है? दोषी।
दोषी, ठीक है। एलियन एनिमी मतलब विदेशी शत्रु। एम्बेसडर हमने बता दिया, जो एम्बेसी में काम करते हैं उनको एम्बेसडर्स कहा जाता है। इंसॉल्वेंट आप जानते हो, जो दिवालिया हो जाता है, ठीक है। कंपनी और स्टैचुरी बॉडी, ठीक है, लेकिन इनसे कर सकते हो, लेकिन इनकी अंदर इंफॉर्मेशन पढ़ना पड़ेगा आपको। A contract enter into by a corporate body और स्टैचुरी बॉडी, मतलब कंपनी से कहां तक कर सकते हो, with the extent of memorandum of association, जहां तक की बातें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ है वहीं तक के उसी स्कोप के अंदर रहते हुए कंपनी से कोई कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। अगर इसके स्कोप के बियॉन्ड में जाके कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो उस कॉन्ट्रैक्ट को वाइड माना जाएगा। सपोज कर लो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में ये लिखा हुआ है कि ये कंपनी लोगों से लोन के नाम पे मैक्सिमम एक पर्सन से 10 लाख रुपए ले सकते हैं, और आपने इनको मान लीजिए 15 लाख का लोन दे दिया, तो जब मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ है कि कंपनी 10 लाख तक का लोन ले सकती है और आपने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बिना पढ़े इससे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, 15 लाख का लोन दे दिया, तो भाई इस कॉन्ट्रैक्ट को वाइड मान लिया जाएगा। यानी आपको ध्यान देना पड़ेगा कि किसी भी कंपनी से कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो सबसे पहले ये मांगो उसका और इसको पढ़ो, इसके बियॉन्ड में उससे कोई कॉन्ट्रैक्ट ना करना, वरना कंपनी आपको फंसा देगी, आप फंस जाओगे। ड्रंकन, ठीक है, तो जो दारू पीने वाले व्यक्ति होते हैं, बहुत ज्यादा दारू पी लेते हैं, ठीक है, तो जब ड्रंकनेस रहेगी, ठीक है, उस समय उनसे कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते। तो इस पॉइंट में जो आपका ये टॉपिक नंबर 1.4 चल रहा था, इसमें दो बातें बताई थी। कैपेसिटी टू पार्टी हम लोग पढ़ चुके हैं, अब पढ़ने जा रहे हैं हम लोग free consent. Capacity to party पढ़ चुके हैं, अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं फ्री कंसेंट। कंसेंट का मतलब होता है स्वीकृति देना, एसेंट या कंसेंट इसको कहा जाता है, ठीक है। तो कब माना जाएगा कि कंसेंट फ्री नहीं है? जब कंसेंट कॉज बाई ये पांच में से कोई भी एक आइटम के थ्रू होगा। यहां लिखा हुआ है contract act, consent is free to be free when it is not caused by, इन पांचों के द्वारा या पांचों में से किसी भी एक के द्वारा कॉज ना हो तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को क्या कहा जाता है? फ्री कंसेंट कहा जाता है। मतलब उस कॉन्ट्रैक्ट में यह माना जाता है कि भैया कंसेंट हमारी क्या है, फ्री है।
क्या पाँच आइटम है? पहला होता है कॉर्जन। कॉर्जन का मतलब होता है डरा धमका के, ठीक है, बंदूक रख के कोई कॉन्ट्रैक्ट आपसे करा लिया गया, तो आपकी अगर सहमति नहीं भी, अंदर से मन भी नहीं है, लेकिन बंदूक के डर से आप हाँ कह दे रहे हो, दैट इज कॉर्जन। यहाँ से पढ़ लेना, ठीक है। अंडू इन्फ्लुएंस, अंडू इन्फ्लुएंस में हमने बताया था कि एक पार्टी ऐसी पोजीशन में होती है कि दूसरी पार्टी उसको मना नहीं कर सकती, जैसे टीचर स्टूडेंट के बीच में रिलेशन, पेरेंट और उसके बच्चे के बीच में, ठीक है, लॉयर और उसके क्लाइंट के बीच में, समझ लो। तो ऐसी पार्टी दो होती है जहाँ पे एक पार्टी दूसरी पार्टी का बेनिफिट उठा लेती है, मतलब उसको मना नहीं कर पाता है आदमी, तो ऐसे को हम लोग बोलते हैं अंडू इन्फ्लुएंस। अगले पन्ने पे यहाँ लिखा होगा, ठीक है। इसमें बहुत ज्यादा रामायण लिखी हुई है, तो हल्का हल्का समझ के चलना है। एक बार मन करे तो लाइन बाई लाइन में पढ़ लेना, वरना ऑब्जेक्टिव के लिए लाइन बाई लाइन पढ़ने की भी कोई नीड नहीं है, ठीक है। इसलिए ओवरव्यू देते चल रहे हैं आपको, लाइन बाई लाइन पढ़ाने का काम नहीं करना है। अंडू इन्फ्लुएंस में क्या होता है कि एक पार्टी ऐसी पोजीशन में होती है कि दूसरी पार्टी का बेनिफिट उठा सकती है। देखो यहाँ हिंदी में मीनिंग लिखा हुआ है, where the relation subsisting between the party are such that one of the parties is in a position to dominate the will of other. दूसरे के विल को डोमिनेट करा ले जाए, ठीक है। और ऐसे में क्या होता है कि वो अनफेयर एडवांटेज ले पाता है, मतलब ऐसी पोजीशन में होता है कि आपका वो फायदा उठा पाता है। तो ऐसे में हम लोग क्या बोलते हैं उसको, अंडू इन्फ्लुएंस बोलते हैं। कौन कौन सी पार्टी होती हैं, जैसे बताया हमने, पेरेंट और उनका बच्चा, डॉक्टर पेशेंट, ठीक है, ट्रस्टी और बेनिफिशरी, फाइनेंस और फाइनेंसी, मतलब लोन देने वाला और लोन लेने वाला, ठीक है, रिलीजियस एडवाइजर और डिसिप्लिन, लैंडलॉर्ड। इनमें देखो क्या होता है, हाउएवर नो प्रिजम्पशन ऑफ, इसमें प्रिज्यूम नहीं किया जाता है। यानी नॉर्मली ये केस होते हैं जहाँ पे अंडू इन्फ्लुएंस की संभावनाएँ हैं, ऐसे रिलेशन को अंडू इन्फ्लुएंस वाला बोलते हैं, लेकिन इनमें अंडू इन्फ्लुएंस नहीं माना जाता, एज्यूम नहीं किया जाता है। लैंडलॉर्ड और टेनेंट के बीच में, डेटर और क्रेडिटर्स के बीच में, हस्बैंड और वाइफ के बीच में, ठीक है। मतलब ये ऐसे लगते हैं कि यहीं पे आने चाहिए, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि लैंडलॉर्ड क्या होता है, अगर टेनेंट पैसा देता है तो लैंडलॉर्ड कितनी सुनता नहीं है। दस हजार रुपये आपको महीना देना किराया, तो इतनी बातें सुन नहीं पाता है, बात समझ लो। तो इसमें अंडू इन्फ्लुएंस वो उठा नहीं पाता है, सिस्टम समझ लो। पैसा उधार देने वाला लेने वाला, मतलब डेटर क्रेडिटर्स, कोई सामान आपने खरीदा है बेचा है तो उसमें जो एक दूसरे को पैसे देने लेने होते हैं डेटर क्रेडिटर्स होता है, हस्बैंड वाइफ, इनके बीच में अंडू इन्फ्लुएंस प्रेज्यूम नहीं किया जाता है।
ठीक है, तो ये तो हो गई भाई अनड्यू इन्फ्लुएंस की परिभाषा और अनड्यू इन्फ्लुएंस का मतलब आप समझ पाए होंगे। एक दो एग्जाम्पल यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो आप चाहो तो घर पे आराम से पढ़ सकते हो। अगला, अगला पॉइंट है बेटा फ्रॉड। फ्रॉड आप जानते हो कि जानबूझ के, जहां पे जानबूझ के वर्ड आएगा, ठीक है, मतलब इंटेंशन के साथ। Fraud means include any of the following act committing by party to the contract और with his convenience और by agent with intent to deceive. यानी जानबूझ के आप गलती कर रहे हो, जानबूझ के गलती नहीं कर रहे हो, फ्रॉड कर रहे हो। ठीक है, तो फ्रॉड का मतलब ही होता है कि आप जानते हो ये चीज गलत है, लेकिन जबरदस्ती उसको बता के देते हो सही कि नहीं नहीं सही है, तुम्हारे लिए बढ़िया है, करा लो करा लो, समझ लो। तो इसको बोलते हैं फ्रॉड। तो फ्रॉड वर्ड से तो आप पहले से परिचित हो, तो इसमें बहुत ज्यादा टाइम नहीं दे रहे हैं हम लोग। इसके बाद आता है मिस रिप्रेजेंटेशन। पांच चीजें थी, कॉर्जन हम लोगों ने पढ़ लिया, अनड्यू इन्फ्लुएंस हम लोगों ने पढ़ लिया, और तीसरा पढ़ा फ्रॉड, चौथा है मिस रिप्रेजेंटेशन और पांचवा आएगा मिस्टेक। तो चौथा होता है बेटा मिस रिप्रेजेंटेशन। मिस रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है, लिखा a statement of fact which one party make in course of negotiation with a view to inducing the other party to enter into contract is not an misrepresentation. It must relate to some fact which is material to the contract. It may be expressed by word spoken and written or implied from the act. ठीक है, तो यहां से आपको इतनी इंफॉर्मेशन नहीं समझ में आई है। ठीक है, तो यहां से हम लोग पढ़ते हैं बेटा, यहां से समझ सकते हो इसको आप, इस जगह से पढ़ो तो मजा आ जाएगा आपको। लिखा है पॉजिटिव असर्टेशन, ठीक है, positive assertion in a manner not warranted by information of the person making it of that which is not true though he believe it to be true. मतलब जो गलत, जो सही नहीं है, लेकिन हम, हम क्या कह रहे हैं कि ये सही है, समझ लो, इसको बोलते हैं मिस रिप्रेजेंटेशन। मतलब रिप्रेजेंट कर रहे हैं लेकिन गलत रिप्रेजेंट कर रहे हैं। है पेन नीला कह रहे हैं काला, दैट इज मिस रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, तो मिस रिप्रेजेंटेशन के बारे में यहां इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, उसको आप पढ़ सकते हो। हल्का हल्का हमने बताया था, ओवरव्यू देते चलेंगे जिससे आप पढ़ पाओ, समझ पाओ सारी बातें।
मिस्टेक जानते हो, गलती होना। गलती दो तरीके की होती है, बाईलेटरल मिस्टेक होती है और यूनिलेटरल मिस्टेक होती है। यूनिलेटरल में क्या होता है, एक पार्टी से गलती होती है, और बाईलेटरल में क्या होता है, दोनों पार्टी से गलती होती है। मिस्टेक में गलती क्या है, दो तरीके की गलती होती है, एक होता है मिस्टेक ऑफ लॉ, एक होता है mistake of fact. Mistake of law में क्या है कि जो लीगल चीजें हैं उनमें कोई गलती कर दी, पता लगा कॉन्ट्रैक्ट तो किया लेकिन स्टैम्प पेपर में नहीं किया, that is mistake of law. बात समझ रहे हो? मिस्टेक ऑफ फैक्ट में क्या होता है कि जो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर चीजें कंटेंट लिखे हुए हैं उन कंटेंट में कोई गलती कर दी, that is mistake of fact. फिर बोला है मिस्टेक दो तरीके की हो सकती हैं, यूनिलेटरल बाइलेटरल, इनके बारे में बताया है हमने। जब एक पार्टी से गलती होती है that is unilateral mistake, और जब दोनों पार्टी से कुछ ना कुछ गलती हो जाती है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर तो उसको बाइलेटरल मिस्टेक कहा जाता है। ठीक है, एक बार चाहो तो अपना रीड कर सकते हो। ठीक है, बहुत सारी कहानी लिखी हुई है, इतना डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, खासकर जब इस बार आपका पेपर क्या है, ऑब्जेक्टिव मोड में है। ठीक है, घर में अभी खाली हो तो रीडिंग लगाना चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन इसके एकदम ये नहीं होता कि लाइन बाय लाइन के एकदम पीछे पढ़ना है आपको, आप अपना टाइम वेस्ट करोगे। एक ओवरव्यू ले लो, जैसे हमने पढ़ाया वैसे पढ़ लिया आपने, एक बार घर में पढ़ लिया, फिर इसके जाके आप एमसीक्यू के जो सवाल दे रखे हैं उनको लगाओ। ठीक है, उनको लगाओगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ जो हमने पढ़ा है, जो सर ने समझाया है, उससे हमारे सॉल्व हो रहे हैं क्वेश्चन। ठीक है, अब इस पैराग्राफ को अगर तुम लाइन बाय लाइन पढ़ भी लोगे तो यहाँ से कोई एमसीक्यू बनने वाला नहीं है। तो हम उन चीज़ों में डील कर रहे हैं जहाँ से एमसीक्यू बन रहा है, और ओवरव्यू तो आपको पता ही होना चाहिए, मीनिंग तो पता ही होना चाहिए। ये पूछ ले पता लगा मिस्टेक कितने तरीके की होती है, तो कम से कम टू पे तो टिक करके आप आओ। यही पूछ लेगा मिस्टेक कितने तरीके की होती, एक दो तीन चार, तो कम से कम दो टिक कर लोगे ना, पता रहेगा। पूछ ले कौन कौन सी होती है तो आप टिक कर पाओगे, बायलेटरल होती है, यूनिलेटरल होती है। सिंपल समझ लो, ऐसे जाके एमसीक्यू में डील करना होगा आपको। तो यहाँ तक यानी पेज नंबर 25 तक हमने ऑलमोस्ट पढ़ा दिया है। तो यहाँ तक बेटा पढ़ो, अगली क्लास से हम लोग 1.5 टॉपिक पढ़ेंगे, क्वासी कॉन्ट्रैक्ट, कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट, ये सब पढ़ेंगे और आगे की बातें करेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त होती है। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।